जब चीज़ें बहुत सिंपल हों तो हमेशा मज़ा नहीं आता। सिंपल बोरिंग हो जाता है, है ना? हमें कभी-कभी चैलेंज भी चाहिए है। वेल, पिछले लेसन में हमारी नंबर लाइन भी चैलेंजिंग हो सकती है। तो अब हम अपना लेवल बढ़ाते हैं। फर्स्ट, चले हम पहले कार्टेशियन प्रोडक्ट को रिवाइज करते हैं। इसमें कम अज कम दो नॉन एम्प्टी सेट्स शामिल हैं। पहले सेट के तमाम एलिमेंट्स सेकंड सेट के तमाम एलिमेंट्स से मल्टीप्लाई होते हैं और रिजल्टेंट पेयर्स एक नए सेट में स्टोर होते हैं। ऑल्सो, इन रिजल्टेंट पेयर्स में वो तमाम वैल्यू लेफ्ट पर होती हैं जो पहले सेट में होती हैं और राइट पर सेकंड सेट से बिलोंग करने वाली वैल्यूज होती हैं, जैसा आप देख सकते हैं। चलिए इस कॉन्सेप्ट को ज़रा फॉर्मल तरीके से देखते हैं। फ़र्ज़ करें कि आपने x की कुछ वैल्यूज एक रैंडम सेट सेट A में और y की वैल्यूज सेट B में रखी हैं। तो इनके कार्टेशियन प्रोडक्ट से हमें सिर्फ पेयर्स नहीं मिलते बल्कि ऑर्डर्ड पेयर्स मिलते हैं। ये ऑर्डर्ड पेयर्स एक ग्राफ पर फाइनाइट नंबर ऑफ पॉइंट्स से रिप्रेजेंट हो सकते हैं और ये डिपेंड करता है कि हर सेट में कितने एलिमेंट्स हैं। समझ आया? ग्रेट। अब इन रैंडम सेट्स को छोड़ दें और रियल नंबर्स के पूरे सेट आर की अपने आप से कार्टेशियन प्रोडक्ट बनाते हैं। R cross R. Set R के इन्फिनिट रियल नंबर्स के दूसरे सेट आर से इस बहुत बड़ी मल्टीप्लिकेशन का रिजल्ट काउंटलेस ऑर्डर्ड पेयर्स हैं और इतने ज़्यादा ऑर्डर्ड पेयर्स को कवर करने के लिए रिक्वायर्ड ज्योमेट्रिकल प्लेन एक नेवर एंडिंग रीजन है। ये कहलाते हैं कार्टेशियन प्लेन या रियल प्लेन। चलिए इसको एक और तरीके से देखते हैं। एक रियल नंबर लाइन लें x x prime. X prime infinite negative real numbers के साथ लेफ्ट साइड पर है। हमारा ये ओरिजिन है ज़ीरो और फिर राइट साइड पर जो x से लेबल्ड है वहाँ सेट आर की काउंटलेस पॉजिटिव वैल्यूज मौजूद हैं। अब इस लाइन की एक एग्जैक्ट कॉपी बनाएं और उसको 90 डिग्रीज पर रोटेट करें। लेबलिंग चेंज करें। नीचे से y prime से शुरू करें जहां हमारे पास इन्फिनिट नेगेटिव रियल नंबर्स हैं। फिर ओरिजिन पर जाएं और फिर पॉजिटिव साइड y जहां काउंटलेस पॉजिटिव रियल नंबर्स मौजूद हैं। तो अब इस दूसरी लाइन y y prime को पहली लाइन पर ऐसे रखें कि दोनों जीरो कोइंसाइड करें। ये है आपका रियल प्लेन या कार्टेशियन प्लेन। अब आप इस पर कोई भी ऑर्डर्ड पेयर प्लॉट कर सकते हैं। याद रखें कि हर ऑर्डर्ड पेयर में x कोऑर्डिनेट लेफ्ट पर होता है और y कोऑर्डिनेट राइट पर होता है। ये कॉमा से सेपरेट होते हैं।
इन कोऑर्डिनेट्स का एक फैंसी नाम भी है। एक्स कोऑर्डिनेट के लिए एब्सिसा और वाई कोऑर्डिनेट के लिए ऑर्डिनेट। जैसे कि इस पॉइंट सी पर, जिसका एब्सिसा या एक्स कोऑर्डिनेट माइनस फोर है और थ्री ऑर्डिनेट या वाई कोऑर्डिनेट है, इसे ऐसे प्लॉट करें। कुछ और पॉइंट पर भी प्लॉट करने की कोशिश करें। जो भी ऑर्डर्ड पेयर्स आप चूज करेंगे, अगर इसके एक्स और Y coordinate set of real number से बिलोंग करते हों, आप इन्हें इस प्लेन पर रख सकते हैं। लिहाजा इस प्लेन पर हमारे लिए कोऑर्डिनेट्स ख़त्म नहीं हो सकते, क्योंकि दोनों एक्सिस कभी ख़त्म ना होने वाली लाइन से बने हैं, तो एक्सटेंड होते रहते हैं। नंबर लाइन की सिर्फ यही एक प्रॉपर्टी नहीं है जो कार्टेशियन प्लेन फॉलो करती है। जैसे कि हमारे पास नंबर वन और नंबर लाइन पर पॉइंट्स में वन टू वन कॉरेस्पॉन्डेंस थी। इस प्लेन पर मौजूद हर ऑर्डर्ड पेयर की भी अपनी पोजीशन से वन टू वन कॉरेस्पॉन्डेंस होती है, तो आप कभी भी सेम पॉइंट मुख्तलिफ कोऑर्डिनेट्स पर नहीं बना सकते। ऐसा ज्योमेट्रिकल प्लेन जिस पर कोऑर्डिनेट सिस्टम स्पेसिफाई किया जाए, वो कोऑर्डिनेट प्लेन भी कहलाता है। अब रियल प्लेन पर हम सिर्फ रियल नंबर्स प्लॉट कर सकते हैं, लेकिन अगर आपको एक कॉम्प्लेक्स नंबर प्लॉट करना हो, वेल, इसके लिए एक चीज़ चाहिए जो कॉम्प्लेक्स प्लेन कहलाती है, और रियल प्लेन पर कुछ चेंजेस करके हम ये बना सकते हैं। फर्स्ट, लेबलिंग चेंज करें। एक्स एक्सिस को रियल एक्सिस और वाई एक्सिस को imaginary axis. Second, Y axis पर मौजूद रियल नंबर्स को इमेजिनरी नंबर से रिप्लेस करें और हमारा काम हो गया। और इन रियल और इमेजिनरी नंबर्स की लेबलिंग कहाँ से आई है, आप ये जानते हैं? और क्योंकि हम कॉम्प्लेक्स नंबर को अपनी आसानी के लिए z से लेबल करते हैं, लिहाजा ये हैरानी की बात नहीं है कि हम इसका कॉम्प्लेक्स प्लेन को z प्लेन भी कहते हैं। तो इस लेसन के लिए इतना ही, लेकिन अपनी अगली वीडियो में हम कॉम्प्लेक्स प्लेन की कॉम्प्लेक्सिटीज को एक्सप्लोर और एनालाइज करते रहेंगे। हमारे साथ रहिए।